मैं तो Adipurush देख के धन्य हो गया। क्या गजब की कलाकारी की है। आजकल अगर किसी बुजुर्ग दादी को पकड़ लेते तो उनसे पूछ लेते तो वो पूरी कहानी मुँह जबानी बता देती, इनको इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती। इसके लिए राइटर लगाए, प्रोड्यूसर लगाए, सब कुछ लगाए, इसमें मेहनत नहीं करनी पड़ती। क्या किया? रावण वरदान मांग रहा है। रावण को ब्रह्मा जी वरदान दे रहे हैं कि तुम ना ज़मीन पे मरोगे ना आसमान आसमान पे मरोगे, ना तुम ज़मीन पे मरोगे ना आसमान पे मरोगे, ऐसे दे रहे हैं। ना तुम घर के बाहर मरोगे, ना तुम घर के अंदर मरोगे, ना आकाश में मरोगे, ना पाताल में मरोगे। ये ये वरदान शायद आप लोगों को नहीं पता होगा तो मैं बता दूँ, सबको जानकारी होगी, लेकिन जिन लोगों को नहीं पता उन लोगों को मैं बता दूँ कि ये वरदान हिरण्यकश्यप को दिया गया था, जो कि हिरण्यकश्यप को वरदान मिला था, ना ज़मीन में मरोगे ना आसमान में मरोगे, ना आकाश में ना पाताल में, ना घर के बाहर ना घर के अंदर, ना इंसान से ना जानवर से। तो ये वरदान हिरण्यकश्यप को मिला था, जो कि रावण को दे दिया। वाह, मेघनाथ को छपरी बना दिया, रावण को छपरी बना दिया। रावण ड्रैगन पे चल रहा है, जबकि रावण के पास पुष्पक विमान था, उसको मिला हुआ था। और रावण को बहुत गलत तरीके से दिखाया है। रावण बहुत बड़ा विद्वान था। रावण इतना विद्वान, उसको चारों वेदों का ज्ञान था जो कि किसी को नहीं होता है। तो रावण बहुत बड़ा विद्वान था, उसको छपरी बना दिया इन लोगों ने। हनुमान जी को सीने से ऐसे लगा के, कौन ऐसे लगा के हिंदू धर्म में कहाँ पे नमस्कार होता है सीता माता से? पुस्तक को जकड़ रहे हैं उससे, पुस्तक को उससे जकड़ रहे हैं, लकड़ियों की कुछ जा रही है, तो वो भी नहीं होता यार। समझ ही नहीं रहे क्या क्या बनाया। राइटर को पैसा दिया होगा। किसी हमारी बुजुर्ग दादी से बात करते हैं तो वो बता देती हैं। रावण को वरदान दे दिया गया, जबकि रावण को वरदान दिया ही नहीं गया था। रावण को वरदान ये दिया गया था कि आपकी नाभि में अमृत है, तो जब तक ये अमृत नहीं सूखेगा तब तक आप नहीं मरोगे। या रावण को ये वरदान नहीं दिया गया था हिरण्यकश्यप वाला। ये कहानी कहाँ की उठा के कहाँ रख दी। जो अंगद वाली सुग्रीव को बनाया है, देख लो, ऐसा लग रहा है अल्लू अर्जुन की कॉपी है। पूरी मूवी में समझ ही नहीं आया क्या किया। और कौन लोग इस मूवी को देखने जा रहे हैं। 600 करोड़ लगा के क्या किया है, अपनी ऐसी तैसी मरवाई है। और कोई हिंदू हिंदू नहीं मिला था जिसको रावण बनाना था। हमारे प्रभु श्री राम ने जब युद्ध लड़ा था तो उनकी उम्र 25 से 30 साल थी। उनको बुजुर्ग बना रहे हैं, दशरथ के समान दिख रहे हैं।
रावण प्रकांड विद्वान था, उसको अहम था, और अहम नहीं, उसने अपनी बहन के लिए अपना पूरा राजपाट, सब साम्राज्य खत्म कर दिया, तो उससे अच्छा इंसान नहीं हो सकता। Adipurush में क्या दिखा रहे हैं? इस तरह की घटिया और बाएं हाथ दिमाग वाली जो मूवियाँ बनती है, इसको समाज को धूमिल करने, हिंदू धर्म को धूमिल करने की ये चीज़ है। पूरे विश्व में, पूरे वर्ल्ड में क्या करना चाह रहे थे ये, समझ ही नहीं आया। गुमराह कर रहे हैं। और ये कौन, कौन, कौन टपोरी था? ऐसा लगता साला गली का गुंडा है या गली का टपोरी हो, जो भीख मांगता हो उसने ये मूवी बनाई हो, और भीख मांगने वाले को भी इतना ज्ञान होता है, वो राम के नाम पे भीख मांगता है। टपोरी ने बनाई है ऐसा लगता है। और मनोज मुंतशिर, हम आप लोगों को अच्छा समझते हैं, आप हमारे धर्म के लिए लड़ते हो, लेकिन क्या उस पर क्या, क्यों जानबूझ के ऐसे डायलॉग डालेगा? सीता माता का पहनावा देख लो, प्रभास ऐसा लग रहा है कि भाई हम तो जब राम का नाम लेते तो हमें राम गो, गोविल जी की छवि नजर आती है। राम का नहीं दिखाते भाई आप शरीर, नहीं दिखाते बॉडी, साधारण लड़के से दिखा देते हमें, कोई कोई दिक्कत नहीं थी। बट क्या किया, छपरी बनाया है। रावण के ऐसे दो वो काटी हैं, मेघनाथ के भी ऐसे दो किए हैं यहाँ से। रावण के सर सीधे थे, दशानन कहा जाता था तो ऐसे थे, ना कि सर ऐसे ऐसे गोल घूमते थे। सर लगते हैं तो ऐसे लगते, सीधे जाते हैं, ठीक है, ना ही गोल गोल घूमते हैं। दूसरी चीज, लक्ष्मण देख लो, लक्ष्मण की दाढ़ी, मूछें, ये क्या मैसेज जा रहा है नई जनरेशन के पास, क्या मैसेज जा रहा है ये हमारे भगवान के लिए। और अनुराग ठाकुर कैसे आदमी हो तुम, बीजेपी के ही हो ना?